और बागपत में जिला पंचायत द्वारा वाहनों से वसूली करने पर फिर से सवाल खड़े हो गए हैं। जिला पंचायत की ओर से टेंडर पर सांसद प्रतिनिधि प्रदीप ठाकुर ने सवाल खड़े किए हैं। जिलाधिकारी राजकमल यादव को शिकायती पत्र देकर अवैध वसूली का आरोप लगाया गया है। उन्होंने DM से जांच कराकर नियम विरुद्ध वसूली के मामले में कार्रवाई की मांग की है। दरअसल जिला पंचायत बागपत की ओर से पशु चेक पोस्ट का टेंडर दिया गया है। निवाड़ा चेक पोस्ट के निकट और काटा समेत कई जगहों पर जिला पंचायत का बोर्ड लगाकर जमकर वसूली की जा रही है।
अवैध वसूली को लेकर पहले भी जिला पंचायत पर आरोप लगते रहे हैं और जब जब हमने ये समस्या उठाई है अधिकारियों के सामने तो इसमें कार्रवाई भी हुई है, लोगों के खिलाफ मुकदमे भी दर्ज हुए हैं, हटाया भी गया है। लेकिन अब पिछले दिनों से फिर से यहाँ अवैध वसूली का कार्य शुरू है और मैंने जिलाधिकारी महोदय को कल शिकायत की थी कि भाई यहाँ अवैध वसूली नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हमारा नेशनल हाईवे है, नेशनल हाईवे पर किसी भी तरह की कोई वसूली नहीं की जा सकती। आज के मैंने समाचार पत्रों के माध्यम से पढ़ा और उसमें देखा कि जो बागपत में जिला पंचायत की चेयरमैन हैं उनका बयान आया है कि हमने कोई भी किसी तरह का इस तरह का ठेका नहीं छोड़ा है वसूली के लिए और हमारा कोई इसमें लेना देना नहीं।
ये ठेके जिला पंचायत में उठाए जाते हैं, जो एक तो ग्रामीण क्षेत्र के अंतर्गत बालू मोरम का ठेका है उद्गम स्थल से, एक मान में पशुओं के सांसर्गिक रोग का ठेका है और एक गत्ता कबाड़ मैली लोहा आयात के परिवहन का ठेका है। ये मान में पूर्व से उठाए जा रहे हैं जो गजट के अंतर्गत नियमानुसार हैं और जो रेट हैं, निर्धारित रेट हैं, उन्हीं के अंतर्गत वसूली की।